वल्कम टू इंडियास बेस्ट केफ सीग्रेट फिल्म के स्टोरी का सस्वेंस भारत के अजादी के हीरो निताजी सुभास चंदर बोस पर बेस्ट होने वाली है तो आईए थोड़ा डीपली बात करते हैं कैसा है ये ट्विलर फिल्म के फॉस्ट लूक और टीजर में मेकर्स ने सुभास चंदर बोस वाले एंगल को काफी ज्यादा हाइलाइट रखा तो फिल्म का ट्रिलर आते ही आईडिया लगने लगा कि फिल्म की स्टोरी क्या हो सकती है ट्रोलर की कहानी एक इंटरनेशनल आर्म डीलर कादीर के अराउंड घोमती है जो दुनिया भर में हत्यारों की शपलाई करता है और उसी के पास नेताजी सुभास चंदर बोस से जुड़ी कुछ फाइले होती हैं और इस फिल्म की स्टोरी में साइद वो फाइल इसलिए भी जादा इंपोर्टेंट है क्योंकि नेताजी सुभास चंदर बोस आजाद हिंदर फॉज के लड़ने के लिए कुछ बड़ी इंटरनेशनल हतियार औरेंच किये थे जो आज भी किसी इसी जगह पर हैं जहां पर किसी को पता नहीं और साइद इसलिए इस फिल्म का बिलें कादीर इनी हतियारों के पीछे पड़ा है तो वहीं कादीर को रोकने और निताजी सुभास चंदर बोस से जुड़ी जहस्य का पता लगाने के लिए निकल सिधार्थ को भेचा जाता है और इसके अलावा इस फिल्म में राणा दिक पती भी एक खास किडार में भाते भी नजर आ रहे हैं पर ट्रोलर में ज़्यादा उनको रिविल नहीं किया गया है अब बात करें इस फिल्म के रिलीडर के तो यह फिल्म में पैन इंडिया, तमीर तेलगो, मल्यालम, करनला, हिंदी जैसी भासाओं में एक साथ 29 जून को थेटर में रिलीज हो रही है वैसे अगर आप लोग इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि मूवी के रिलीज होते ही मैं मूवी का लिंक पर टेलिग्राम चैनल पर डाल दूँगा उमीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी मिलते हैं अगले वीडियो ने तब तक के लिए टेक केर बाई बाई